कानून व्यवस्था दम तोड़ चुकी है और सत्ता में बैठे गए लोग पुलिस को, एडमिनिस्ट्रेशन पे इतना दबाव बनाए हुए हैं कि वो किसी पीड़ित को न्याय नहीं दिलाना चाहती। ये एनकाउंटर बुलडोजर तभी दिखाई देता है जब आरोपी वंचित वर्गों में से हों।
खाकी वर्दी पर सवाल उठाते हुए चंद्रशेखर बागपत के ढिकौली गांव पहुंचे, जहां एक ही परिवार के दो लोगों की मौत हो गई है। पीड़ित परिवार से मिलने के बाद चंद्रशेखर ने इलाके में लोगों से बात की, उनका हौसला बढ़ाया, साथ ही कहा कि पुलिस प्रशासन जल्द से जल्द कार्रवाई करे। चंद्रशेखर ने यह भी कहा कि सुरक्षा व्यवस्था से लेकर आरोपियों पर कार्रवाई और आर्थिक मदद सहित कई मांगे पूरी कराई जाए। अगर परिवार की सुरक्षा नहीं की जाती तो वह खुद परिवार को सुरक्षा देने के लिए उनके साथ रहेंगे।
के धौलड़ी गांव में आप पीड़ित परिवार से मिले, कितनी बड़ी इस घटना को मानते हैं और किस तरीके से आप इन लोगों को इंसाफ की बात करेंगे? आप लोगों से बड़ी उम्मीद से ये लोग मिले हैं।
देखिए, डबल मर्डर आप इस तरह समझिए, डबल नहीं ट्रिपल होते अगर वो तीसरा व्यक्ति जो अभी जिंदगी मौत के बीच लड़ रहा है, अगर वो ताकतवर ना होता। मेरे और आपके सामने है कि किस तरह से उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था दम तोड़ चुकी है और अगर न्याय चाहिए हो तो फिर कितना भी प्रयास कर लो न्याय आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि सत्ता में बैठे गए लोग पुलिस को, एडमिनिस्ट्रेशन पे इतना दबाव बनाए हुए हैं कि वो किसी पीड़ित को न्याय नहीं दिलाना चाहते। यही उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था का सच है। मैं ये समझता हूं कि बहुत बड़े बड़े दावे, बहुत बड़ी बड़ी जो है कसीदे पड़े जाते हैं उत्तर प्रदेश कानून व्यवस्था के बारे में, बुलडोजर, इनकाउंटर, लेकिन ये इनकाउंटर बुलडोजर तभी दिखाई देता है जब आरोपी वंचित वर्गों में से हों। अगर आरोपी सत्ता पक्ष के लोग जुड़े हुए हों तो इन पे बुलडोजर और एनकाउंटर तो बहुत दूर की बात, उनको गिरफ्तार भी नहीं किया जाता। इस घटना में आपने देखा क्या हुआ कि पुलिस को सरेंडर, कोर्ट में सरेंडर किया उन लोगों ने, पुलिस गिरफ्तार नहीं कर पाई और अभी भी दो आरोपी फरार हैं। परिवार के हालत बुरे हैं, वो डर के साए में, उनको ये लगता है कि उनकी भी हत्या हो सकती है, लेकिन अभी पुलिस पुलिस जो है वो हाथ पे हाथ धर के बैठी है। उनको उम्मीद थी, उन्होंने वीडियो जारी की थी कि भाई आके मैं नहीं अंदर है, मैं अपनी जिम्मेदारी अदा करने के लिए आया और मैं उनको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं उनकी पूरी मदद करूंगा। लेकिन सवाल ये है कि मैं यहाँ आया तो एक घटना में था, लेकिन उसके बाद मेरे पास यही छह सात घटनाएं मेरठ मेरठ की आ गई हैं। इसका मतलब ये है कि लोग मर रहे हैं और पुलिस और सरकार जो है चैन से बढ़कर सो रही है। एक घटना जो है अभी हस्तिनापुर की आई है, एक घटना जो है अभी कंकरखेड़ा की आई है, यानी कि हर थाने में गरीब जो है उनकी हत्याएं हो रही है और उनकी सुनवाई करने वाला कोई नहीं। अभी मैं कोशिश करूंगा कि सदन में भी ये मामले उठें और मैं खुद जाके पीड़ित परिवार से मिलके उनकी न्याय की आवाज मजबूत करने के लिए सम्मानित अधिकारियों से मिलूंगा। उसके बाद अगर कोई रास्ता नहीं बचेगा तो फिर मैं अपने लोगों को लेकर सड़कों पर उतरूंगा, क्योंकि मेरे पास इसके अलावा कोई रास्ता है नहीं। मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि हमारे लोग आने वाले समय में हमारे लोगों को राजनीतिक ताकत दे, फिर हम दिखाएंगे कि जुल्म करने वालों के साथ किस तरह के जो है उनको अपराधियों से निपटा जाता है। लेकिन आज मैं कोशिश करूंगा जितने मामले मेरे संज्ञान में आए सभी अधिकारियों से बात करके उन परिवार को न्याय आसान कर। जब वर्दी पहने हुए लोग गुंडों की तरह बात करने लग जाएं और वो ये कहें कि एक मर गया है दूसरा मरेगा, गर्मी निकालेंगे, तो ऐसा महसूस होता है जैसे सत्ता में बैठे गए लोग ही वर्दी पहन के जो है जुल्म करने के लिए सड़कों पे आ गए। तो उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है और उसका जीता जागता प्रमाण मेरठ और गाजियाबाद है। और बाकी मैं इतना ही कहूंगा कि मुख्यमंत्री को सतगुरु रविदास जी महाराज सद्बुद्धि दें कि उनको एहसास हो कि उन वो किसी एक पार्टी के साथ साथ पूरे प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। हर गरीब कमजोर को न्याय देना उनकी जिम्मेदारी, उनकी जिम्मेदारी का एहसास उनको सतगुरु जी कराएं।
Thank you.